एक शहर जो कभी नहीं सोता जहां सपने असंख्य सितारों की तरह होते हैं वहीं एक व्यक्ति की यात्रा दिल्ली की साधारन गलियों से लेकर वैश्विक स्टार्डम की उंचाईयों तक पहुँच कर लाखों दिलों को जीत लेती है यह है शाहरुख खान की कहाने बॉलिवुड के बाद शाह किया दो नवंबर 1965 को नई दिल्ली में जन में शाहरुख खान का प्रारंभिक जीवन फिल्म उद्ध्योग की चकाचौंद से कोसों दूर था एक मध्यम वर्गिय परिवार में पले बढ़े युवा शाहरुख ने अपने पिता को कम उम्र में खो दिया और बाद में अपनी मा को एक नुकसान जिसने उनके जीवन को गहराई से प्रभावित किया इन तरासदियों के बावजूद शाहरुख खान ने अभिनय की दुनिया में सांत्वना पाई पहले मंच पर और फिर टेलिविजन पर जहां उनकी प्रतिभा अचूप थी 1980 के दशक के अंत में उनका टेलिविजन डेब्यू एक शानदार फिल्मी करियर की प्रस्तावना भर था शाहरुख मुंबई सपनों के शहर चले गए जहां सिल्वर स्क्रीन उन्हें बुला रही थी 1922 में उनकी पहली फिल्म दीवाना से उनके मीटियोरिक उभार की शुरुवात हुई दर्शक उनकी अनोखी आकर्शन और हर किरदार में लाए गए तीवरता से मोहित हो गए शाहरुख खान की रोमांटिक हीरो की अध्वितिय प्रस्तुती ने बॉलिवुड को नया रूप दिया दिलवाले दुलहनिया ले जाएंगे जैसी फिल्मों ने न केवल बॉक्स आफिस के रिकॉर्ड तोड़े बल्कि उनके नाम को सिनेमा के इतिहास में भी अंकित कर दिया उनके प्रशंसकों के लिए वह केवल एक अभिनेता नहीं थे वह एक भावना थे प्रेम, आशा और अनंत संभावनाओं का प्रतीक भारतिय सिनेमा से परे शाहरोख खान एक वैश्विक आइकन बन गए उनकी फिल्मे सीमाओं को पार कर गई, उनका आकरशन भाशाई बाधाओं को पार कर गया और वह दुनिया के मंच पर बॉलिवुड के प्रतीक बन गए मुंबई की सडकों से लेकर दुनिया के सबसे बड़े मंचों तक शाहरोख खान का प्रभाव बढ़ता गया उनका फैन बेस भारत से परे विस्तारित हो गया जिससे वह दुनिया के सबसे पहचानने योग्य अभिनेताओं में से एक बन गए अपनी सफलता के बावजूर शाहरोख खान ने अपने हिस्से की चुनोतियों का सामना किया विवाद, बॉक्स ओफिस पर असफलताएं और व्यक्तिगत संगर्ष लेकिन अपने धैर्य से उन्होंने हर असफलता को एक सीढ़ी के रूप में इस्तिमाल किया शाहरुख खान केवल एक सुपस्टार नहीं है बलकि अपने आप में एक संस्था है उन्होंने एक पीढ़ी के अभिनेताओं को प्रेरित किया भारतीय सिनेमा को वैश्विक मंच पर लाया और वह बॉलिवुड के बादशाह बने रहे एक ऐसा खिताब जिसे उन्होंने विनम्रता और गरिमा के साथ पहना जैसे जैसे वह खुद को फिर से गढ़ते रहते हैं शाहरुख खान की विरासत बढ़ती जाती है हर फिल्म, हर प्रशंसक और हर दिल से जुड़ी कहानी के साथ शाहरुख खान केवल एक व्यक्ति नहीं है वह एक भटना है एक सपने देखने वाले एक बादशाह जो न केवल बॉलिवुड में बलकि दुनिया भर के लाखों दिलों में राज करते हैं अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो ऐसे और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कॉमेंट्स में मुझे अपनी राए जरूर दें धन्यवाद